दक्षिण अफ्रीका ने वनडे सीरीज के पहले मैच में टीम इंडिया को 31 रनों से हरा दिया है। दरअसल इस हार के साथ भारतीय टीम तीन मैचों की वनडे सीरीज में जीरो एक से पीछे हो गई है। दरअसल आपको बता दें कि टीम इंडिया को 50 ओवरों में दो सौ सत्तानवे रनों का टारगेट मिला था। वो आठ विकेट के नुकसान पर दो सौ पैंसठ रन ही बना पाई। टीम इंडिया की हार के बाद केएल राहुल की कप्तानी पर भी सवाल उठ रहे हैं। फैंस का कहना है कि वेंकटेश अय्यर को टीम में क्यों शामिल किया गया जब उनसे गेंदबाजी नहीं करानी थी। बता दें कि पार्ल में खेले गए इस वनडे मैच में टीम इंडिया पांच गेंदबाजों और एक ऑलराउंडर के साथ उतरी थी। भुवनेश्वर कुमार और शार्दुल ठाकुर काफी महंगे साबित हुए। वहीं भुवी ने जहां 10 ओवर में चौसठ रन दिए तो वहीं शार्दुल ने 10 ओवर में बहत्तर रन लुटा दिए। ये दोनों गेंदबाज रन लुटा रहे थे, लेकिन इसके बावजूद राहुल ने वेंकटेश अय्यर को गेंद नहीं सौंपी। मैच के बाद भारतीय ओपनर शिखर धवन ने इसकी वजह बताई। दरअसल उन्होंने कहा, हमें उनकी जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि स्पिनरों ने अच्छा प्रदर्शन किया और उन्हें विकेट से मदद भी मिल रही थी। अंत में ज्यादातर तेज गेंदबाजों का इस्तेमाल किया जाता था। बीच के ओवरों में जब विकेट नहीं गिर रहे थे तो हमारी सोच मुख्य गेंदबाजों को वापस लाने की थी, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सके। फिर अंत में हमारे स्पिनरों की तरह हमारे मुख्य गेंदबाजों को लाना जरूरी था। वहीं आपको बता दें, भारत के विपरीत दक्षिण अफ्रीका ने छह गेंदबाजों का इस्तेमाल किया, जिसमें part time spinner Aiden Markram और एंडिले शामिल हैं। दोनों ने ग्यारह ओवर गेंदबाजी की और छप्पन रन देकर तीन विकेट निकाले। शिखर धवन से ये भी पूछा गया कि जब शीर्ष क्रम विफल हो जाता है तो वो युवा भारतीय मध्यक्रम के बल्लेबाजों को कैसे मार्गदर्शन करते हैं। भारत के लिए सर्वाधिक नवासी रन बनाने वाले सलामी बल्लेबाज ने कहा कि वो इस बारे में बात करते हैं कि वो टीम की जरूरत के अनुसार खुद को कैसे ढाल सकते हैं और स्थिति के अनुसार खेल सकते हैं। दरअसल धवन ने कहा, आपको मैच की स्थिति के अनुसार खेलने की जरूरत है। हमेशा टीम को पहले रखना चाहिए। आपका व्यक्तिगत खेल महत्वपूर्ण है, लेकिन साथ ही साथ ये जानना भी जरूरी है कि आप टीम के लिए अपने खेल को कैसे बदल सकते हैं। जैसे अगर टीम को साझेदारी की जरूरत है तो आपको उस तरह से खेलना चाहिए। मुझे लगता है कि यह सब समय और अनुभव के साथ होता जाएगा। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच सीरीज का दूसरा वनडे शुक्रवार को पार्ल में खेला जाएगा। वहीं सीरीज में बने रहने के लिए टीम इंडिया को ये मैच हर हाल में जीतना होगा। खैर दोस्तों, आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।